नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों देखिए, हमारे पास यहाँ पर आज lithium की तीन Battery है और यहाँ पर बहुत भाई के मन में ये कन्फ्यूजन रहता है कि सर हम ऐसा कौन सा Battery लें जिसका Battery बैकअप बहुत ज़्यादा हो और हमें Battery बैकअप अच्छा देखने के लिए मिले, क्योंकि यहाँ पर तो बैटरियों पे एम एच लिखा होता है लेकिन उससे हमें ये समझ नहीं आता कि वो Battery कितना चलेगा। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको सिंपल तरीका बताऊँगा एकदम। ये देखिए, अब इस Battery पे लिखा हुआ है बाईस सौ एम एच, इस Battery पे हमारा लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए दो हज़ार एम एच और यहाँ पर लिखा हुआ है बारह सौ एम एच। अब इसके अंदर आपको एम एच के हिसाब से ये नहीं पता लगता कि यहाँ पर जो ये Battery है चलेगा कितना। तो यहाँ पर देखिए, इस पे लिखा हुआ है Battery पे eight point one four watch hour और इस वाली Battery पे लिखा हुआ है seven point four watch hour और इस वाली Battery पे यहाँ लिखा हुआ है four point four four watch hour. अब ये Watch hours का मतलब क्या है? तो यहाँ पर ये Battery हमें बता रही है कि यहाँ पर अगर आप 3.7 वोल्ट का इस Battery को करंट दोगे, यानी कि इससे कोई लोड लोगे जो 3.7 वोल्ट से चलने वाला सर्किट है, तो ये जो Battery है ये उसको बैकअप देगी कम से कम आठ घंटे तक। अगर आप 3.7 वोल्ट का कोई भी इस पर लोड लगाते हो, अगर 3.7 हुआ, 3.2 हुआ और 3 वोल्ट तक का अगर कोई भी इस पर लोड चलाओगे, जैसे कोई स्पीकर हो गया या कोई ब्लूटूथ स्पीकर हो गया या कोई एलईडी ऐसा हुआ जो तीन वोल्ट से लेकर और साढ़े तीन वोल्ट तक का एलईडी है, तो यहाँ पर इसका क्या होगा कि वो जो है हमारी आठ घंटे तक चलेगा। अब यहाँ पर यही चीज़ इसमें लिखा हुआ है कि यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन एक चीज़ हमेशा याद रखें, वो आठ घंटे तब चलेगा अगर उसका जो जो सर्किट का एम्पियर है वो कम से कम एक से डेढ़ एम्पियर का होगा, उससे ज़्यादा ये लोड नहीं देगा। और यहाँ पर देखिए 2000 एम एच लिखा हुआ है, तो यानी कि ये दो एम्पियर का Battery है। तो यहाँ पर अगर इससे तीन वोल्ट का जो है कोई भी लोड चलाओगे तो यहाँ पर कम से कम सात घंटे के आसपास ये Battery चलेगा। और यहाँ पर ये वाला जो Battery है इस पर बारह सौ एम एच लिखा है, अगर यहाँ पर देखेंगे आप तो कम से कम ये Battery चलेगा आपका चार घंटे तक। यानी कि जो आगे वाली संख्या है वो हमारा ये दिखा रहा है कि कितने Watch hours तक ये हमारी Battery चलेगी। लेकिन ये चीज़ हमेशा याद रखें, इस पर लोड भी आपको इतना ही देना है कि जितना आपका जो सर्किट चलाना है। अगर आप इससे ज़्यादा लोड देंगे, अब जैसे कि यहाँ पर आपको बाईस सौ एम एच का Battery मिल रहा है और यहाँ पर आपने जो लोड लगाया है वो आपका डबल पड़ गया, यानी कि चार एम्पियर तक का पड़ गया, तो ये Battery आपका सिर्फ चार घंटे चलेगा, यानी कि जो आठ का लिखा हुआ वो आठ से आधा हो जाएगा। तो इस तरीके से ये वॉच ओवर, अगर आपको Battery बैकअप ज़्यादा चाहिए तो ये वॉच ओवर जो है अगर आप जितना ज़्यादा लेंगे तो वो Battery उतना ज़्यादा चलेगा। तो ये चीज़ आप Battery को देख के ले सकते हैं, क्योंकि देखिए एम एच किसी किसी पे कम या ज़्यादा हो सकता है, लेकिन वॉच ओवर आपको वही मिलता है जो Battery का होता है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।